हाय दोस्तों दोस्तों ये आप देख रहे होंगे क्या है। दोस्तों ये घी है, मैंने मलाई से ही घी ये निकाल लिया है। करीबन 10 से 15 दिन तक का मलाई इकट्ठा की थी। ये देखिए मेरी मलाई बहुत इतनी इकट्ठा हो गई है। अब मैं इसे घी निकालूंगी। इससे ज़्यादा भी आप फ्रिज में रख कर निकाल सकते हैं, मैंने फ्रिज में नहीं रखा था। और इसे मिलाकर अच्छी तरह से इसमें हल्का सा मैंने पानी डाल दिया है। वो बर्तन में जो मलाई लगा था उसी को, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही, या फिर पानी अभी ना ही डालें। और फिर ऐसे ये लकड़ी का मेरे पास है, आपके पास जो भी हो, उससे ये दाल घोटने वाला है, उसी से अच्छी तरह से 10 से 15 मिनट तक धीरे धीरे करके इसे मिलाते रहिए। और अच्छी तरह से जितनी अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे एकदम क्रीम के टेक्सचर में आ जाएगा। लग रहा है ना कि बहुत क्रीमी है, देखिए। और जितनी अच्छी तरह से जितनी देर तक आप इसे मिलाएंगे ना, उतना ही जल्दी इसमें घी निकल जाएगा। ठंडा के दिन में, मतलब ठंडी के दिन में ना बहुत जल्दी निकल जाता है, गर्मी के दिन में थोड़ा टाइम लगता है। और ठंडा पानी डालने से जल्दी ही निकल जाता है। तो अगर फ्रिज ना हो तो क्या किसी के पास घी नहीं निकलेगा मलाई से? तो ये मैं बिना फ्रिज के पानी से मलाई निकालना सिखा रही हूँ। तो दोस्तों मेरी ये घी निकालने की विधि आप सभी को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। अब मैं इसे दोनों हाथों से अच्छी तरह से मिला रही हूँ रही से, और इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद, और गर्मी के दिन में अगर आप मलाई से घी निकालिएगा या दही से, तो आप सुबह सुबह निकालिएगा। ज़्यादा जैसे गर्मी होने लगेगी तो आप उस वक्त आपको फ्रिज के पानी के बहुत ज़रूरत पड़ जाएगी। आप रात का जो बासी पानी है वो ठंडा हो जाता है, वो पानी आप डालिएगा ना, बहुत ही जल्दी इसमें से घी छोड़ देगा। ये देखिए मैं अब इसमें पानी हल्का हल्का करके डाल रही हूँ और फिर इसे मिला रही हूँ। जितनी ज़्यादा पानी एक बार में नहीं डालना है, हल्का हल्का ही पानी डालना है और अच्छी तरह से मिलाना है। देखिए मेरा अब घी ऊपर आने लगा है और पानी इसके नीचे बैठ जाएगा, घी मेरा ऊपर आ जाएगा। मैं धीरे धीरे करके और इसमें पानी डाल दूँगी, करीबन एक गिलास के करीब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी। देखिए घी अब पूरा ऊपर की तरफ आ रहा है। ठंडा के दिन में तो ये गोला एक गेंद की तरह निकल जाता है, लेकिन गर्मी का दिन है तो वैसा नहीं निकलेगा, ये एक क्रीम की तरह निकलेगा। वैसे भी आप ऐसे भी निकाल कर आप इससे घी निकाल सकते हैं। और इससे थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, बस अब ये हो गया। ये देखिए पानी नीचे चला गया, मलाई मेरी ऊपर आ गई घी की। और ये देखिए अब ये हो चुका है तैयार। आप ध्यान में रखिएगा, इसे जितना अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा मलाई को, पहले 10 15 20 मिनट तक आप अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा, उसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कीजिएगा, आपका घी पूरी अच्छी तरह से निकल जाएगा। ये देखिए ये दाल घोटनी में कितना लगा हुआ है घी।
मलाई है देखिए ये, और ऊपर में भी वो देखिए मलाई कितनी हो गई है। अब इसे अच्छी तरह से थोड़ी सा और मैं फेंट लूँगी ताकि थोड़ा सा और जो बाकी हो वो निकल जाए। और देखिए मैंने मिट्टी के हांडी में इसे मैं बना रही हूँ, ये साइड साइड में लग गया है वो सारा घी बहुत ही अच्छी तरह से। और अगर ताज़ा मलाई का जो मट्ठा निकलेगा ना, उससे आप लस्सी भी बना सकते हैं। ये देखिए मेरी पूरी मलाई अब बन चुकी है। अब हम उससे मलाई निकाल लेंगे। हाथों से अच्छी तरह से इसे निकाल लीजिएगा। आप चम्मच का भी अगर यूज कर सकते हैं बड़े वाले तो उससे भी आप निकाल सकते हैं। मैं हाथों से ही निकालूंगी, हाथ से मतलब चारों तरफ से अच्छी तरह से मैं निकाल सकूँ। ये देखिए कितना क्रीमी, और ये देखिए उसमें ये करीबन दो सौ, सौ ग्राम, दो सौ ग्राम के करीब इसमें से घी निकल जाएगा। मैं कम ही मलाई इकट्ठा की थी, फिर भी बहुत ही अच्छा घी इसमें निकल गया। ये देखिए धीरे धीरे करके मैं सभी मलाई को अच्छी तरह से निकाल लूँगी। घी वाले जो मक्खन है वो अच्छी तरह से निकाल लूँगी एक बर्तन में। और ये देखिए, और कितना कम पानी है ना, जितना मैंने पानी डाला था ना वो सारा नीचे बैठ गया है और ये घी मेरा ऊपर आ गया है। ये देखिए साइड का भी मैं सभी, और मिट्टी के हांडी में निकालने से ये होता है ना कि उसमें चिपकता नहीं है, उसमें से सारा आप जितना भी इसमें से मक्खन है ना बाहर कर सकते हैं। अब ये देखिए इसमें भी थोड़ा पानी है, नीचे बैठ गया है, मैं उसे पानी को निकाल ली हूँ। अब मैं इसे चूल्हे पर चढ़ा दी हूँ। छोटे बर्तन में ज़्यादा है नहीं तो मैं कढ़ाई में नहीं चढ़ा रही हूँ, इसी बर्तन में मैंने चढ़ा दिया है। और ध्यान दीजिएगा कि आपका गैस का फ्लेम एकदम मीडियम होना चाहिए। ये देखिए इसमें पूरा उफान आने लगा है, इसे चम्मच से अच्छी तरह से मैं चला दूँगी। और धीरे धीरे करते हुए ऐसे आपका लगेगा ना कि दूध पूरा खौल रहा है। और ये खौलते खौलते ये आपका नीचे तला में बाकी दूध का है जो दही का है वो बैठ जाएगा और घी आपका ऊपर आ जाएगा। ये देखिए घी मेरा ऊपर आ गया है। अब घी इसको हम ठंडा कर देंगे और एक एयर टाइट कंटेनर में इसे हम घी को अब हम इसमें डाल देंगे। और ये देखिए ताज़ी ताज़ी घी, मार्केट वाली घी बहुत ही मिलावटी आती है। तो ऐसे ही आप मलाई इकट्ठा करके या फिर आपके पास ज़्यादा दही हो तो दही जमा कर ही आप इससे घी निकाल सकते हैं। मार्केट से बहुत अच्छा ये desi ghee और ये गाय का घी है। देखिए इसमें वाइट वाइट एकदम है। ये देखिए ताज़ा ताज़ा घी।